बगवान राम की नगरी अयोधिया में कली के दिन बीजेपी की डबल इंजन की सरकार ने नया घाट बंदा चराहे पर विशाल का इवीडा का उधगाटन किया था जिसके चलते अब नया घाट बंदा चराहाल अतामंगेश का चराहे के नाम से जाना जाएगा वही अब अयोधिया नगरी में भगवान राम की विश्च के सबसे ऊची प्रतिमा लगवाई जाएगी आपको बता दे कि ये प्रतिमा 2-50 मीटर ऊची बनाई जाएगी बताय जा रहा है कि राम मंदर निर्माड के बाद ही बगवान राम की विशाल का प्रतिमा लगाई जाएगी यह प्रतिमा स्टैच्यू आफ यूनिटी बनाने वाली कंपनी पदम श्रीप्रुशकास से पुरस्कृत सुतार प्राइविट लिमिटेड कंपनी द्वारा बनाई जाएगी इस पर मूर्तिगार बताते हैं कि नवंबर 2018 में ही मूर्ति के सरूप का चवेन हो गया था यह प्रतिमा कुल 2 से 51 मीटर की होगी जिसमें 50 मीटर का बिल्डिंग के रूप में बेस बनाये जाएगा इस बेस में म्यूजिम तियार किया जाएगा जिसमें भगवान राम के मूरल वा पेंटिंग्स होगी और साथी साथ एक छोटा सा मंदर भी बनाया जाएगा ताकि श्रदालुआ पूजा कर सके और हमारी योगियता है उस अधार पर प्रभु राम की मूर्थी हमें बनाने का हमारा मॉडल सेलेक किया गया था अभी फिलाल उसके कुछ काम नहीं चल रहा है हमने हाला कि और दो मॉडल और बनाये हैं तो हमें असानी होगी और बड़ी करने के लिए बाकि अभी जमीन अधि सत्मा के ऊपर विशाल छत्र लगाया जाएगा और उनके दाहिने हाथ में तीर तो बाएं हाथ में विशाल धनुश होगा ब्यूरो रिपोर्ट आज की खबर